मैं हूं सईद नूरान और आप देख रहे हैं Indian Media Book. आज की न्यूज़ हाईलाइट। पहली हाईलाइट, KARNATAKA के 50 किसानों के एक ग्रुप ने कल गाजीपुर बॉर्डर पहुंचे, जहां उन्होंने भारतीय किसान यूनियन बीकेयू और अन्य किसान यूनियंस के साथ शामिल होकर तीन कृषि कानूनों पर विरोध किया। केआरआरएस के प्रेसिडेंट कोडिहल्ली चंद्रशेखर के साथ लीडर्स और Farmers थे, जिन्होंने बीकेयू के लीडर के साथ मुलाकात करते हुए विरोध प्रदर्शन में अधिक से अधिक किसानों को बुलाने का वादा किया और ये भी कहा कि KARNATAKA से गाजीपुर बॉर्डर में 2000 से अधिक किसानों को बुलाएंगे और उसकी योजना बनाई। कहा कि ट्रेन के माध्यम से वो छोटे-छोटे बैचेस में लोगों को गाजीपुर बॉर्डर पहुंचाएंगे। अगली highlight, Cubbon Park police station में आईपीएस ऑफिसर वातिका कटियार ने एफआईआर रजिस्टर की है उनके हस्बैंड नितिन सुभाष और उनके परिवार वालों पर। इन टोटल 7 लोगों पर एफआईआर रजिस्टर की गई है। इन पर dowry harassment, physical and mental abuse, criminal intimidation, cheating, cruelty ऐसे कई सारे दूसरे चार्जेस लगाए गए हैं। आईपीएस ऑफिसर वाटिका का कहना है कि उनके हस्बैंड और उनके फैमिली वालों ने नवंबर 2011 से लेकर फरवरी 2021 तक उनको टॉर्चर दिया है, कभी पैसों को लेकर और कभी सोने की ज्वेलरी को लेकर। और फिजिकल अब्यूज़ का भी उन्होंने इंसिडेंट मेंशन किया है, जहां उन्होंने, अ, 2016 में उनके हस्बैंड के साथ कोलंबो गए थे और वहां उनके हस्बैंड ने मार्बल बॉक्स के साथ उनको हमला किया और उनका हाथ भी फ्रैक्चर हो गया था। आईपीएस ऑफिसर वाटिका कटियार और उनके परिवार वालों ने हमेशा उनके हस्बैंड और उनके परिवार वालों के डिमांड्स पूरे किए, क्योंकि इस डर से कि कहीं शादी ना टूट जाए। अगली हाईलाइट, कल रात मैसूर और ऊटी रोड के बीच एलेतोटा के पास दो ग्रुप्स के बीच दुश्मनी में दो लोगों की मौत हो गई और एक बुरी तरह से जख्मी। विक्टिम को आइडेंटिफाई किया गया है, एक का नाम किरण 28 इयर्स और दूसरे का नाम कृष्णा 29 इयर्स। पुलिस ने खुलासा किया है कि चामुंडी हिल्स के पास ज़मीन के एक टुकड़े को लेकर किरण का शिवू और स्वामी के साथ मतभेद था और इस डिफरेंसेस को दूर करने के लिए ये लोग एलेतोटा के पास मिले थे और बातचीत के दौरान शिवू और स्वामी ने किरण और कृष्णा पर जानलेवा हथियारों से हमला करते हुए इन दोनों को मार दिया। किरण राउडी लिस्टर था और कृष्णा उसका दोस्त। पुलिस ने एक स्पेशल टीम बनाई है इस केस को ट्रैक करने के लिए। अगली हाईलाइट, KERALA में जनवरी से क्लासेस 10, 11 और 12 को रिस्ट्रिक्शन और कोविड नाइन्टीन के प्रोटोकॉल्स के साथ खोल दिया गया था और स्कूल्स खुलने के एक महीने के बाद मलप्पुरम डिस्ट्रिक्ट में दो स्कूल्स में 187 स्टूडेंट और 75 स्टाफ एम्प्लॉयज़ को कोविड पॉजिटिव पाया गया है। Mohammed Ismail, deputy medical officer Malappuram district ने कहा है कि एक स्टूडेंट और एक टीचर को कोविड पॉजिटिव था और उसके बाद स्कूल के सारे टीचर्स और का-, सारे स्टूडेंट्स और दूसरे स्टाफ मेंबर्स के सैंपल्स को लैब भेजा गया है टेस्टिंग के लिए। दो स्कूल्स में छुट्टी अनाउंस कर दी गई है और अथॉरिटीज़ स्कूल के हर एक मेंबर के कोविड नाइन्टीन के टेस्ट किए जा रहे हैं और इन्वेस्टिगेट किए जा रहे हैं कि ये ब्रेकडाउन की वजह क्या है। अगली हाईलाइट, ऐसा लग रहा है कि आजकल लेपर्ड वेकेशन में निकले हैं क्योंकि दो और लोकेशन में लेपर्ड को स्पॉट किया गया है, एक केंगेरी के पास और एक वृंदावन गार्डन श्रीरंगपट्टनम में। एक यंग लेपर्ड पिछले 3 महीनों से केंगेरी के अलग-अलग लोकेशन में स्पॉट किया जा रहा है। वो रेगुलर विजिटर बन चुका है, जिसके वजह से वहाँ के रहने वाले लोग खौफ में जी रहे हैं। Bangalore deputy conservator of forest Ravishankar ने कहा है कि किसी भी तरह का मेजर इंसिडेंट रिपोर्ट नहीं किया गया है और उन्होंने कहा कि हम काम कर रहे हैं इस पर और इस मुद्दे को सुलझा लेंगे और उम्मीद करते हैं कि भविष्य में भी ऐसा कोई भी बड़ी घटना नहीं होगी। वृंदावन गार्डन के साउथ गेट के सीसीटीवी कैमरा में थर्सडे की रात को लेपर्ड को घूमते हुए रिकॉर्ड कर लिया गया है और सोर्सेज का कहना है कि केआरएस डैम के आसपास वाले गांव में लेपर्ड को स्पॉट किया जाता था, लेकिन ये पहली बार है जो गार्डन के अंदर लेपर्ड को देखा गया है। क्योंकि यहाँ हज़ारों की तादाद में टूरिस्ट और विजिटर्स आते हैं तो उनकी सेफ्टी के मेजर्स लिए जा रहे हैं। और रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर सुनीता ने कहा है कि गार्डन के अंदर और आसपास वाले गांव में ट्रैप्स बिछाए गए हैं ताकि वो लेपर्ड को पकड़ सकें। अगली highlight deputy chief minister C N Ashwath Narayan ने कल कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी का सबका साथ सबका विकास का इनिशिएटिव में कुछ क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोगों ने वन करोड़ रुपीस डोनेट किए हैं राम मंदिर के निर्माण के लिए, जिसमें entrepreneurs, businessman, educationalist, RNI, CEOs, marketing expert, social service activist, leaders जो क्रिश्चियन कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं, इन सब ने इस इनिशिएटिव को फॉलो करते हुए और उस ड्राइव को चलाते हुए, यानी जो अयोध्या राम मंदिर को बनाने के लिए जो मुहिम चल रही है उसका साथ देते हुए वन करोड़ रुपीज़ डोनेट किए। तो ऐसे ही न्यूज़ हाईलाइट के लिए आप बने रहे Indian Media Book के साथ and thank you for watching.